हेलो स्टूडेंट्स, मैं करतार सिंह तंवर आपका English की क्लास में हार्दिक अभिनंदन करता हूं। दोस्तों, आज हम जो टॉपिक पे डिस्कस करने वाले हैं वो English Grammar का बहुत ही इम्पॉर्टेंट, बहुत ही इजी और बहुत ही कहते हैं ना फंडामेंटल टॉपिक है। ये टॉपिक तो आपको English पढ़ने के लिए पढ़ना ही चाहिए, इसके बिना आप English की समझ नहीं विकसित कर सकते। बहुत अच्छा टॉपिक है, लगभग लगभग सभी एग्जाम्स में इस पर क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो हमारे यहाँ जितने भी एग्जाम्स होते हैं English में, लगभग लगभग इसमें से क्वेश्चंस आते हैं। अब वो इसमें से क्वेश्चंस वो एरर वाले भी आ सकते हैं। जनरली मैंने देखा है कि इस टॉपिक में से वो एरर वाले क्वेश्चन ज़्यादा पूछता है, चाहे वो RPSC हो, चाहे SSC हो, चाहे बैंक हो, सभी एग्जाम्स में इस टॉपिक में से क्वेश्चन आते हैं। और ये मतलब सभी टॉपिक को समझने के लिए एक बेसिक टॉपिक है, इसके बिना आप English Grammar को नहीं समझ सकते। तो ये टॉपिक है क्या, इस पे बात करते हैं। देखो दोस्तों, इस टॉपिक का नाम है subject verb agreement. Subject verb agreement नाम से ही लग रहा होगा, इसका नाम जानबूझ के ऐसा रखा गया है। सब्जेक्ट और वर्ब के बीच में एक एग्रीमेंट होता है। एग्रीमेंट का ही एक दूसरा जो सिनोनिम्स है उसे बोलते हैं concord, concord, C O N C O R D, concord या कंकोर्ड। तो ये कंकर्ड जो वर्ड है, ये एग्रीमेंट जो शब्द है एग्रीमेंट, इस शब्द का पर्यायवाची है। एग्रीमेंट यानी बीच में एक समझौता होता है, सब्जेक्ट और वर्ब के बीच में एक एग्रीमेंट होता है। It means, बहुत सिंपल सा बात है, सब्जेक्ट और वर्ब के बीच में एक एग्रीमेंट होता है, मतलब जैसा सब्जेक्ट होगा ना वैसी वर्ब आएगी। तो ये क्या मतलब है जैसा सब्जेक्ट? It means अगर सब्जेक्ट सिंगुलर है तो वर्ब भी सिंगुलर आएगी, अगर सब्जेक्ट प्लूरल है तो वर्ब भी प्लूरल आएगी। बहुत सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, जैसा सब्जेक्ट वैसी verb, subject singular verb singular, subject plural, अगर सब्जेक्ट सिंगुलर है तो वर्ब भी सिंगुलर होगी, अगर सब्जेक्ट प्लूरल है तो वर्ब भी प्लूरल होगी। जैसा सब्जेक्ट वैसी वर्ब, अगर सब्जेक्ट सिंगुलर तो वर्ब सिंगुलर, सब्जेक्ट प्लूरल तो वर्ब प्लूरल। सब्जेक्ट में और वर्ब में एक एग्रीमेंट होता है जिसे हम नाम दे दिया हमने Subject Verb Agreement. हाँ, मैं कह रहा था एग्रीमेंट जो वर्ड है इसी का एक पर्यायवाची होता है कंकर्ड। मतलब एग्रीमेंट बोलो चाहे कंकर्ड बोलो, एक ही बात है। कंकोर्ड भी कह देते हैं इसको। इस कंकर्ड का जो ऑपोजिट होता है वो होता है डिस्कोर्ड।
डिस्कोर्ड। डिस्कोर्ड यानी जब दुश्मनी हो, जब एग्रीमेंट नहीं हो, जब आपस में समझौता नहीं हो, आपस में द्वेष भाव हो, लड़ाई का भाव हो, दुश्मनी हो, उसको हम बोलते हैं डिस्कॉर्ड। एक कहावत भी सुनी होगी आपने, an apple of discord. An apple of discord मतलब झगड़े की जड़। एन एप्पल ऑफ डिस्कॉर्ड एक मुहावरा है। तो डिस्कॉर्ड होता है लड़ाई झगड़ा और कंकॉर्ड होता है एग्रीमेंट, समझौता। और कंकॉर्ड का ही दूसरा नाम है एग्रीमेंट। तो हमारा जो टॉपिक आज हम डिस्कस करने वाले हैं दोस्तों वो है Subject Verb Agreement. और देखो इसका सबसे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट, अगर आप केवल एक बात सुन करके इस पूरे टॉपिक को समझना चाहते हैं, बहुत ज़्यादा आप, आ, उसको ज़्यादा सुनना नहीं चाहते, तो केवल इतनी सी बात याद रखें कि सब्जेक्ट और वर्ब के बीच में एक एग्रीमेंट होता है। इट मीन्स जैसा सब्जेक्ट होगा वैसी वर्ब आएगी। जैसा सब्जेक्ट मतलब क्या कहना चाहता हूं मैं कि अगर सब्जेक्ट सिंगुलर है तो फिर वर्ब भी सिंगुलर आएगी, और अगर सब्जेक्ट प्लूरल है तो वर्ब भी प्लूरल आएगी। तो जो वर्ब होती है वो सब्जेक्ट के हिसाब से आती है। अब सब्जेक्ट के हिसाब से मतलब अगर सब्जेक्ट का आपको देखना पड़ेगा कि उसका नंबर कैसा है, नंबर मतलब वचन क्या है। एक वचन है तो वर्ब एक वचन आएगी, अगर बहुवचन है तो वर्ब बहुवचन आएगी। इसके अलावा पर्सन भी देखेंगे, अगर फर्स्ट पर्सन है तो उसके हिसाब से वर्ब आएगी, सेकंड पर्सन है तो उसके हिसाब से वर्ब आएगी। मतलब जो वर्ब होती है वो सब्जेक्ट के नंबर यानी कि वचन, एक वचन बहुवचन, नंबर यानी वचन, और पर्सन, पर्सन मतलब फर्स्ट पर्सन, सेकंड पर्सन और थर्ड पर्सन, ये हम पहले डिस्कस कर चुके हैं। हमने ये टेंस में बात करी थी, पर्सन की हमने डाइट डाइट में बात करी थी। तो जैसा सब्जेक्ट का पर्सन होगा, जैसा सब्जेक्ट का नंबर वचन होगा, उसी के अकॉर्डिंग वर्ब आएगी। Subject Verb Agreement मतलब सब्जेक्ट और वर्ब के बीच में एक एग्रीमेंट होता है, जैसा सब्जेक्ट होता है वैसी ही वर्ब होती है। ठीक है दोस्तों, तो देखिए आप, मैं आपको थोड़ा एग्जांपल देके समझाता हूं। जैसे हम सिंपल से बात करते हैं, आई अ स्टूडेंट, ये बताना चाहें और ऑप्शन आपके पास है is am are, is am are. इस तरह से एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। एक सेंटेंस देता है और आपसे पूछता है इनमें से कौन सी वर्ब आएगी। अब वो ए बी सी डी करके दे सकता है, इज, बी में दे दिया एम, सी में दे दिया आर, और चौथा ऑप्शन दे दिया none of the above, none of these, ठीक है ना, या कोई चौथा कोई और ही वॉज वर में कुछ ऐसे कुछ या कुछ और करके दे दिया उसने। तो आई अ स्टूडेंट, ये मान लीजिए तीन ऑप्शन है, इनमें से कुछ लगाना है। तो वर्ब जब भी लगानी हो तो वर्ब के लिए हम देखते हैं सब्जेक्ट। अब अपने पास सब्जेक्ट क्या है दोस्तों, यहाँ पे आई है, आई के हिसाब से वर्ब लगानी है। अब आई के साथ इज एम आर में से क्या आता है, ये सब हम टेंस में पढ़ चुके हैं पहले कि आई के साथ तो एम का यूज करते हैं, तो आंसर हो जाएगा am, I am a student. ये फर्स्ट पर्सन था।
आई यानी मैं, फर्स्ट पर्सन होता है मैं, मैं मेरी बात करूं तो मैं फर्स्ट पर्सन हूं। अब मैं जिससे बात कर रहा हूं, मैं आपसे बात कर रहा हूं तो आप सेकंड पर्सन हैं, और आप और हम मिलकर जब किसी तीसरे आदमी के बारे में बात करें तो फिर उसे हम लोग क्या कहते हैं दोस्तों, उसे हम कहते हैं थर्ड पर्सन। मैं बोलने वाला फर्स्ट पर्सन, जिससे मैं बात कर रहा हूं speaking to, that is second person. और मैं और आप मिलकर जब किसी के बारे में बात करते हैं स्पीकिंग अबाउट, तो वो थर्ड पर्सन होता है। तो सेकंड पर्सन, जैसे आई की जगह हमने लगा दिया यू, तो क्या यू के साथ भी एम ही आएगा क्या? यू एम नहीं आएगा ना। यू के साथ क्या लगाओगे इस एम आर में से आप लोग? यू के साथ आता है आर। ये एम की जगह आर क्यों हो गया दोस्तों? क्योंकि हमने यहां सब्जेक्ट चेंज कर दिया। जैसा सब्जेक्ट होगा वैसी ही वर्ब आएगी। आई के साथ एम आएगा, यू के साथ आर आएगा। यू आर अ स्टूडेंट, तुम एक स्टूडेंट हो। अच्छा, ये तो फर्स्ट पर्सन था, ये सेकंड पर्सन। अगर मैं कर दूं यहां पे ही, भाई यू की जगह ही भी तो हो सकता है, तो क्या ही के साथ आर आएगा या एम आएगा? अगर आपने थोड़ा बहुत का इंग्लिश पढ़ा हो तो आपको पता है कि भाई ही के साथ ना तो एम आता है ना आर आता है। ही के साथ क्या लगाते हैं हम लोग? इज लगाते हैं। यहां पर एम आया, यहां पर आर आ गया और यहां पर ये इज आ गया। क्यों बदल रही हैं ये वर्ब? आखिर क्यों बदल रही हैं ये वर्ब? क्या कुछ रीजन आपको पता चल रहा है? बिल्कुल स्पष्ट रीजन है भाई, ये वर्ब बदल रही है क्योंकि हम यहां पहले सब्जेक्ट को बदल रहे हैं। तो वर्ब क्या सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग आती है? बिल्कुल, ये बात पढ़ चुके हैं हम लोग कि जैसा सब्जेक्ट होगा वैसी वर्ब होगी। सब्जेक्ट फर्स्ट पर्सन को होगा तो फर्स्ट पर्सन की वर्ब आएगी, सेकंड पर्सन होगा तो सेकंड पर्सन के हिसाब से वर्ब आएगी, थर्ड पर्सन होगा तो थर्ड पर्सन के हिसाब से वर्ब आएगी। He is a student. Okay, अगर हम ही की जगह दे कर दें, अगर हम सब्जेक्ट को प्लूरल कर दें, दे कर दें, अब देखो ही भी थर्ड पर्सन है और दे भी थर्ड पर्सन है, क्या दोनों के साथ सेम ही वर्ब आएगी? क्या यहां पर भी इज आएगा? बताइए, क्या दे के साथ इज आएगा? नहीं आएगा। तो क्या आएगा फिर? आर आएगा, दे आर. आर क्यों आ गया? दोनों ही तो थर्ड पर्सन थे भाई, दोनों थर्ड पर्सन तो थे, लेकिन आई था सिंगुलर और दे हो गया प्लूरल। तो अगर सब्जेक्ट प्लूरल हो गया तो प्लूरल के हिसाब से वर्ब आएगी, अगर सब्जेक्ट सिंगुलर है तो सिंगुलर के हिसाब से वर्ब आएगी। तो यहाँ आ जाएगा दे आर, फिर ए स्टूडेंट नहीं आएगा, वे हैं तो वो बहुत सारे हैं, दे आर स्टूडेंट्स। फिर ए नहीं आता, ए तो सिंगुलर के लिए आता है, दे आर स्टूडेंट्स, ऐसे हो जाएगा। खैर, तो कभी एम आ रहा है, कभी आर आ रहा है, कभी इज आ रहा है, कभी आर आ रहा है। क्यों बदल रही है वर्ब ही? क्योंकि सब्जेक्ट बदल रहे हैं। तो जैसा सब्जेक्ट होगा वैसी वर्ब आएगी। आई होप आपको ये टॉपिक समझ में आ गया होगा। टॉपिक है क्या?
अगर हम Subject Verb Agreement की बात करें दोस्तों, तो Subject Agreement क्या होता है? Subject Verb Agreement, जैसा सब्जेक्ट होगा वैसी ही वर्ब आएगी। सब्जेक्ट का क्या देखेंगे इसके लिए आप? आप देखेंगे नंबर यानी कि वचन, सिंगुलर है कि प्लूरल है, एक वचन है कि बहुवचन है। और फिर आप देखेंगे पर्सन, फर्स्ट पर्सन है, सेकंड पर-, सेकंड पर्सन है या वो थर्ड पर्सन है। जैसा सब्जेक्ट का नंबर व पर्सन होगा उसी के अकॉर्डिंग वर्ब आएगी। तो ये टॉपिक समझ में आ गया आपको है क्या। अब इस टॉपिक में हमें ज्यादा दिक्कत वैसे नहीं आनी चाहिए, दिक्कत तो नहीं आनी चाहिए कि भाई जैसा सब्जेक्ट होगा वैसे वर्ब लगा देंगे। अब प्रॉब्लम क्या होती है दोस्तों, हमें ये नहीं पता होता कि भाई सिंगुलर वर्ब कौन सी है और प्लूरल वर्ब कौन सी है। हमें दो चीजों की जानकारी होनी चाहिए, एक तो सब्जेक्ट कौन से सिंगुलर है कौन से प्लूरल है, ये वाली बात, और दूसरी बात हमें ये पता होना चाहिए कि कौन सी वर्ब सिंगुलर है और कौन सी वर्ब प्लूरल है। हमें दो बातों की जानकारी होनी चाहिए, सब्जेक्ट कौन से सिंगुलर प्लूरल है एक बात, वर्ब कौन से सिंगुलर प्लूरल है दूसरी बात। अगर हमें इनकी बेसिक जानकारी मिल जाए तो इस टॉपिक को हम आराम से खेल सकते हैं। तो सबसे पहले मैं बताता हूं वर्ब के बारे में, जो मैंने आपसे टेंस में भी डिस्कशन किया था। वर्ब के बारे में सिंगुलर प्लूरल याद करना चुटकियों खेल है, आप बस देखते रहिए। ये ऑथेंटिक English की बुक्स का तो रूल नहीं है, ये हमारे हिंदी मीडियम के जो स्टूडेंट्स हैं या जिनको थोड़ा English में कंफ्यूजन रहता है उन लोगों के लिए एक बढ़िया ट्रिक है याद करने की, एक बहुत बढ़िया तरीका है। कभी आप फिर गलतियां नहीं करोगे कि सिंगुलर वर्ब कौन सी और प्लूरल वर्ब कौन सी। ऐसा डिस्कशन उन्होंने टेंस में भी किया था, आज दोबारा कर रहे हैं। देखो, एक पहले तो सिंपल सी बात समझो आप। अगर हम बात करें, एक वर्ड है पेन, जो पेन होता है ये पेन। अब बताओ ये पेन सिंगुलर है कि प्लूरल है? पेन सिंगुलर है कि प्लूरल है? भाई पेन में एस लगा हुआ नहीं है। हम नाउन्स के बारे में जानते हैं कि जब भी नाउन में एस लगा देते हो तो नाउन क्या बन जाता है? प्लूरल बन जाता है। तो जो आप ये पेन देख रहे हैं ये तो है सिंगुलर, और जो पेन्स देख रहे हैं ये है प्लूरल। पेन है सिंगुलर और पेन्स है प्लूरल। नाउन की बात करें तो नाउन में अगर सिंगुलर से प्लूरल बनाना हो तो हम क्या लगा देते हैं? एस लगा देते हैं। एस लगाने से कोई भी नाउन प्लूरल बन जाता है, कोई भी नाउन प्लूरल बन जाता है। तो पेन में एस लगा दिया, पेन्स प्लूरल बन गया। नाउन में एस लगाने से नाउन प्लूरल बनते हैं। क्या वर्ब में भी ऐसा होता है?
क्या वर्ब में भी ऐसा होता है? गो प्लूरल है कि गोस प्लूरल है? अब कुछ लोग दिमाग लगाते हैं भाई एस लगाने से प्लूरल बनता है तो यहां पर भी वर्ब में एस लगा दिया वर्ब प्लूरल बन जाएगी। नहीं, वर्ब में एस या एस लगाने से वर्ब प्लूरल नहीं बल्कि सिंगुलर बनती है। उल्टा होता है नाउन के रूल से। ये एक ट्रिक है याद करने की। नाउन में एस लगाने से नाउन बनते हैं प्लूरल, लेकिन वर्ब में एस लगाने से वर्ब बनती है सिंगुलर। उल्टा रूल है, इसको ऐसे याद रखो आप। भाई बुक का बुक्स, गर्ल का गर्ल्स, बॉय का बॉयज, नाउन में एस लगाने से नाउन प्लूरल बनते हैं, लेकिन जैसे ही आप वर्ब में एस और एस लगाते हैं तो वर्ब बनती है सिंगुलर। एक तो इस तरह से याद रख सकते हैं। एक बात हमारे पास और भी है, देखिए आप, दो तरह की वर्ब होती हैं, एक सिंगुलर वर्ब और एक होती है प्लूरल वर्ब। दो तरह की वर्ब हो सकती हैं, एक सिंगुलर और एक प्लूरल। अब देखना इस चित्र में अगर जो मैंने लिख रहा हूं टेबल में, आप देख रहे होंगे एस मैंने जानबूझ करके ना बड़ा सा बनाया है, एस बड़ा बनाया जानबूझ करके। सिंगुलर वर्ब जितनी भी होंगी ना उन सब वर्ब में आप देखना एस जरूर होगा। अभी हम बात भी कर रहे थे, नाउन में एस लगाने से नाउन प्लूरल बनते हैं, लेकिन वर्ब में एस लगाने से वर्ब सिंगुलर बनती है। तो सिंगुलर वर्ब में क्या लगाना पड़ेगा? एस लगाना पड़ेगा। अब वन बाय वन जो टेंस आपने पढ़े हैं, अगर आपको याद भी हो तो बहुत अच्छी बात है, वरना मैं रिवाइज करा रहा हूं। टेंस में जितने भी वर्ब हैं उनको देख लो आप, एक दो अपवाद है, वो अपवाद मैं डिस्कस करूंगा भी आपसे। बाकी आप देखना जितनी भी वर्ब्स होती है ना सिंगुलर वर्ब्स, उनमें एस लगा होता है, एक दो अपवाद है। हम बात करते हैं वन बाय वन। जैसे पहला टेंस लेते हैं प्रेजेंट सिंपल। अगर आपको ध्यान हो तो प्रेजेंट सिंपल टेंस में या तो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है या वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में एस या ई एस आता है। या तो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आएगी या वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में क्या लगेगा दोस्तों, एस और ई एस। अब इन दोनों वर्ब में से कौन से सिंगुलर है? तो मैंने आप ट्रिक बता दी, सिंगुलर में एस होता है तो वर्ब में भी क्या लगेगा, एस लगेगा। तो जिस वर्ब में ये एस लगा हुआ देख रहे हैं ना आप, जिस वर्ब में आप एस लगा हुआ देख रहे हैं, ये वर्ब है आपकी सिंगुलर। ये जो एस लगा हुआ देख रहे हैं आप, ये सिंगुलर है। वर्ब में जो एस और ई एस लगा हुआ है ये सिंगुलर है और ये वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लूरल है। जिस वर्ब में एस और एस लगेगा वो सब वर्ब कौन सी होंगी दोस्तों, सिंगुलर होंगी। ये बहुत बढ़िया एक तरीका है याद करने का। फिर देखिए अगर आपको ध्यान हो तो इसी सेंटेंस के नेगेटिव में do does आता है। नेगेटिव बनाते हैं तो क्या आता है दोस्तों, do does आता है। अब do does में तो डू में ऐसा है कि डज में ऐसा है, देखिए आप डू में ऐसा है कि डज में ऐसा है, डज में एस दिख रहा है हमारे को, तो जिसमें एस होगा वो वर्ब कौन सी होंगी? सिंगुलर होंगी, ठीक है ना। जिसमें एस होगा वर्ब कौन सी होंगी? सिंगुलर होंगी। तो डज हो गया सिंगुलर और डू हो गया प्लूरल। अब आ जाओ इसका अगला टेंस। अगला टेंस होता है प्रेजेंट कंटिन्यूअस। प्रेजेंट कंटिन्यूअस अगर आपको ध्यान हो तो क्या आता है सब्जेक्ट के बाद में? उसमें आता है दोस्तों इज, एम, आर। अब आप बताइए इज में एस है, एम में एस है कि आर में एस है? किसमें एस दिख रहा है आपको? आपको दिख रहा है इज में एस दिख रहा है, तो जिसमें एस है ना वो सिंगुलर वर्ब है, और ये आर में एस नहीं है, प्लूरल वर्ब है। अच्छा, एम की क्या कहानी है? एम लगेगा आई के साथ में, एम लगेगा आई के साथ में, ठीक है ना। अब देखिए ये हो गया इज एम आर। अब present continuous tense is am are के बाद जो अगला टेंस आता है प्रेजेंट परफेक्ट। प्रेजेंट परफेक्ट में वर्ब पता है कौन कौन सी आती है? पता है आप लोगों को? बताइए। हाँ, हैज, हैव और वर्ब की थर्ड फॉर्म। प्रेजेंट परफेक्ट में आता है हैज, हैव और वर्ब की थर्ड फॉर्म। अब बताइए हैज में एस है कि हैव में एस है? किसमें एस दिखाई दे रहा है आपको? हैज में एस दिखाई दे रहा है। तो जिस भी वर्ब में एस है वो सिंगुलर होगी, और जिस वर्ब में एस नहीं है वो वर्ब प्लूरल होगी। तो हैज हो गई सिंगुलर, हैव हो गई प्लूरल। प्रेजेंट परफेक्ट के बाद प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस होता है। प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस में भी अगर आपको ध्यान हो उसमें भी हैज है बीन आता है, बीन आता है बट हैज है उसमें भी रहता है। तो हम पहले ही पढ़ चुके, हैज में सिंगुलर है क्योंकि एस है और हैव प्लूरल है। प्रेजेंट पूरे हुए चारों, present simple, present continuous, present perfect, present perfect continuous. अब अगला आता है पास्ट टेंस। हम पढ़ रहे हैं कौन कौन सी वर्ब सिंगुलर है, कौन कौन सी वर्ब प्लूरल है। एक टेबल बनाएंगे छोटी सी, वर्ब का टेंशन खत्म हो जाएगा इसके बाद। अब आ जाइए आप लोग पास्ट सिंपल में। पास्ट सिंपल में अगर आपको ध्यान हो तो हर पास्ट सिंपल टेंस में सब्जेक्ट के बाद में वर्ब की सेकंड फॉर्म आती है। नेगेटिव बनाते हैं तो डिड नॉट आता है, डिड नॉट आता है। तो चाहे सब्जेक्ट सिंगुलर हो चाहे सब्जेक्ट प्लूरल हो, सभी के साथ वर्ब की कौन सी फॉर्म आती है? सेकंड फॉर्म आती है। चाहे सब्जेक्ट सिंगुलर हो चाहे प्लूरल हो, वर्ब की सेकंड फॉर्म यूज करते हैं। तो देखिए कोई चक्कर नहीं है, सिंगुलर प्लूरल कुछ भी हो सेकंड फॉर्म ही आनी है, इसलिए यहाँ कुछ करने की जरूरत नहीं है। डिड आएगा और सेकंड फॉर्म आएगी। पास्ट सिंपल के बाद अगला टेंस कौन सा होता है? Past continuous. Past continuous में क्या आता है वर्ब? अगर आपको ध्यान हो तो पास्ट कंटिन्यूअस में वॉज और वर आता है। इस वॉज वर में किसी शब्द में आपको एस दिखाई दे रहा है क्या? बिल्कुल दिखाई दे रहा है वॉज में। ये रहा देखो एस। तो जिस भी वर्ब में एस होता है वर्ब कौन सी होती है? सिंगुलर होती है। तो वॉज हो गया आपके सिंगुलर और वर हो गया प्लूरल।
वॉज हो गया सिंगुलर और वर हो गया प्लूरल। बस इसके बाद वो पास्ट परफेक्ट टेंस आता है, उसमें हैड आता है, कोई ऑप्शन नहीं है, चाहे सिंगुलर चाहे प्लूरल सब में हैड आएगा। पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूस में भी हैड आता है। फ्यूचर टेंस की बात करें तो उसमें will shall use होते हैं और will shall in verbs में आते नहीं है, वो प्रिंसिपल वर्ब्स में ऑक्सिलरीज में नहीं होते, वो मॉडल ऑक्सिलरीज होती हैं। मॉडल्स जो होते हैं will shall, उनके साथ ये रूल नहीं लगते हैं, सिंगुलर प्लूरल वाले मॉडल्स के अलग रूल्स होते हैं। तो will shall का कोई चक्कर नहीं पड़ेगा। आपसे जो क्वेश्चन पूछेगा Subject Verb Agreement में, वो इन्हीं वर्ब से रिलेटेड पूछेगा। और इन वर्ब में अगर आप देख रहे हो, ध्यान से देखना वापस, वॉज में ऐसे देखो आप, हैज में ऐसे, इज में ऐसे, डज में ऐसे, और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में भी एस और ई एस। देखना आप, यहाँ एस, यहाँ एस, यहाँ एस, यहाँ एस, यहाँ एस। जिस भी वर्ब में एस होगा वो सारी वर्ब कौन सी होंगी? सिंगुलर, क्योंकि सिंगुलर में भी क्या होता है? एस, तो वर्ब में भी क्या होगा? एस। जिन वर्ब में एस नहीं है वो वर्ब कौन सी होती है? प्लूरल। और जिन वर्ब में एस होता है वो वर्ब होती है सिंगुलर। ये कॉन्सेप्ट समझ में आ गया क्या आप लोगों को? वापस देखिए आप, जिस भी वर्ब में एस होगा, ये यही वर्ब पूछता है आपसे एग्जाम में, इनसे बाहर कोई वर्ब नहीं पूछता Subject Verb Agreement के अंदर। जिन भी वर्ब में एस होगा वो सारी वर्ब कौन सी होंगी? सिंगुलर, क्योंकि सिंगुलर में भी क्या होता है? एस। ऐसे याद रखें। और जिन वर्ब में एस नहीं होता वो सारी वर्ब कौन सी होती हैं? प्लूरल होती हैं। आई इस पूरे रूल का एक अपवाद है, आई अपवाद है। I actually दोस्तों होता सिंगुलर है, आई यानी मैं, और मैं का प्लूरल होता है हम, जिसको English बोलते हैं वी। तो आई सिंगुलर होता है, we plural होता है। तो आई सिंगुलर होने के बावजूद भी, सिंगुलर होने के बावजूद भी I generally plural verb लेता है। देखो यहां पर आई के साथ फर्स्ट फॉर्म आएगी, I like you, I likes you नहीं होता। आई के साथ डज नहीं आएगा, डू आएगा। I don't like, I don't like you, I don't like mangoes, I don't, don't use होगा। आई के साथ एम यूज होगा। देखो आप सिंगुलर होते हुए भी ये वर्ब नहीं ले रहा हो, फर्स्ट फॉर्म ले रहा है, डू ले रहा है, एम ले रहा है। आई के साथ have use होता है, I have a pen, I have a car, I have a house, तो I have. अच्छा, आई के साथ वर नहीं आएगा, आई के साथ वॉज आएगा। ये एक इसका वो है कि आई के साथ वो होता है, I was going there, I was there, I was present in the class. अच्छा, आपके दिमाग में आ रहा होगा साथ आई के साथ वर भी तो आता है, बिल्कुल आता है, मैंने खुद नहीं पढ़ाया था आप लोगों को वर। आई के साथ वर कब यूज करते हैं हम लोग? जब आप बात कर रहे हो इमेजिनरी सेंटेंस की। जब आप बात कर रहे हो काल्पनिक वाक्यों की, इमेजिनरी सेंटेंस की बात करते हैं, तो फिर आई ही नहीं, जितने भी सब्जेक्ट होते हैं, भले ही वो सिंगुलर हो भले ही वो प्लूरल हो, सबके साथ ही वर लगता है। If I were, if you were, if he were, if she were. तो वो जो वर देखा है आपने के साथ में, वो टेंस वाला नहीं है, वो कंडीशनल सेंटेंस में या जब भी जब कभी आप जब भी कभी भी आपको इमेजिनेशन करनी होती है, कल्पना करनी होती है, तो फिर बी का वहां पर हम लोग सेकंड फॉर्म वॉज यूज नहीं करते हैं, वर ही यूज करते हैं। तो वैसे अगर ऐसा देखें tense wise, subject verb agreement wise, तो वॉज वर में से आई के साथ वॉज लगेगा, वॉज लगेगा। तो आई एक अपवाद है जो अड़चन कर रहा है, केवल आई को याद रख लें। आई के अलावा जितने भी सिंगुलर सब्जेक्ट्स होते हैं, आई के अलावा जितने भी सिंगुलर होते हैं, उन सब में फर्स्ट ये सब में एस एस लगेगा, और जितने भी प्लूरल होते हैं उन सब में ये लगेगा बिना एस के वाली। अच्छा, एक कंफ्यूज कर सकता है आपको वर्ड you. You जो होता है वो तुम या आप, हिंदी में दो अलग अलग शब्द हैं, इंग्लिश में तुम और आप दोनों के लिए यू बोलते हैं। यू जो होता है हमारे हिंदी में भी और इंग्लिश में भी एक ही रूल यूज करता है। क्या? यू को ना आप एक वचन के लिए भी यूज करते हैं, यू को आप बहुवचन के लिए भी यूज करते हैं। कैसे? जैसे मैंने किसी लड़के से कहा तुम क्या कर रहे हो, और ऐसे ही मैं पूरी क्लास से पूछूं, हाँ भाई तुम क्या कर रहे हो, what are you doing today, what are you doing today, एक से पूछ सकता हूं, सबसे पूछना तो भी वही। इंग्लिश में भी ऐसा होता है, हिंदी में तुम क्या कर रहे हो, तुम क्या कर रहे हो, तो तुम एक वचन के लिए भी होता है, तुम बहुवचन के लिए भी होता है। लेकिन वर्ब, वर्ब हमेशा you plural की ही लेता है, वर्ब हमेशा प्लूरल की ही लेगा। तो यू के साथ फर्स्ट फॉर्म आएगा, यू के साथ डोंट आएगा, यू के साथ आर आएगा, यू के साथ हैव आएगा, यू के साथ वर आएगा। यहां तक कॉन्सेप्ट क्लियर हो रहा है आप लोगों के? तो ये हमारे एक छोटा सा कॉन्सेप्ट है और बहुत सिंपल सा कॉन्सेप्ट है कि Subject Verb Agreement जो होते हैं उसमें सब्जेक्ट जो होता है वर्ब के हिसाब से, वो वर्ब जो होती है वो सब्जेक्ट के हिसाब से आती है। अब हमें देखना था कि सिंगुलर वर्ब कौन सी होती है और प्लूरल वर्ब कौन सी होती है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इस टेबल को हम क्लास में लिखवाते हैं, लेकिन आपको मैं पीपीटी के थ्रू डायरेक्ट बता दूंगा, ठीक है ना। अब हम बात करते हैं, देखिए ये तो हो गई वर्ब्स के बारे में। अब हम बात करते हैं सब्जेक्ट्स के बारे में। सब्जेक्ट सिंगुलर कौन से हैं, प्लूरल कौन से हैं। देखो ये वैसे देखा जाए तो बहुत सिंपल था ही थोड़ी देर पहले तो, कि साहब पेन सिंगुलर है और पेन्स प्लूरल है, पेन में एस लगा दिया, पेन्स प्लूरल हो गया, पेन सिंगुलर पेन्स प्लूरल, तो पेन के साथ तो इज लगा देंगे और पेन साथ में आर लगा देंगे, बिल्कुल ठीक बात है।
भाई सिंगुलर साथ में सिंगुलर वर्ब, प्लूरल साथ में प्लूरल वर्ब। लेकिन अब इसमें क्या है, कई ऐसे नाउन्स हैं जो दिखने में आपको प्लूरल लगेंगे बट वो होंगे सिंगुलर। कई ऐसे नाउन हैं जो दिखने में आपको सिंगुलर लगेंगे बट वाकई में प्लूरल होंगे। कई ऐसे नाउन्स भी हैं जो दिखने में भले ही सिंगुलर लगते हों बट वो वर्ब सिंगुलर और प्लूरल दोनों ले सकते हैं। तो एक ना आपको इस टॉपिक में नाउन्स की थोड़ी जानकारी होनी चाहिए। अब वो आपको नहीं है, नाउन हम पढ़ा नहीं सकते क्योंकि अपने आप में एक बड़ा टॉपिक होता है। तो मैं क्या करूंगा, नाउन से रिलेटेड जो भी जानकारी हमें Subject Verb Agreement में चाहिए ना, वो मैं आपके सामने पेश कर दूंगा, वो आपको मैं समझा भी दूंगा कि साहब ये नाउन्स सिंगुलर वर्ब लेंगे, ये प्लूरल वर्ब लेंगे, उन सब पे बात कर लेंगे। एक ना प्रोनाउन के बारे में जानकारी भी होनी चाहिए। अच्छा, कई बार वो एंड से जुड़ रहा है तो अलग टाइप से वर्ब आती है, कोई दूसरे कंजक्शन जुड़ रहा है तो अलग टाइप से वर्ब आती है, और भी कुछ छोटी मोटी बातें हैं इसमें। एक्चुअली Subject Verb Agreement में अलग से कोई टॉपिक नहीं है, बट आपको इसमें कंजक्शन की जानकारी भी होनी चाहिए, आपको नाउन्स की जानकारी होनी चाहिए, आपको प्रोनाउंस की जानकारी होनी चाहिए, आपको डिटर्मिनर्स की जानकारी होनी चाहिए। आपको ना ऐसे आर्टिकल्स, डिटर्मिनर्स सब के बारे में बात बताओ तो आप Subject Verb Agreement कर लेंगे। तो अब इतने सारे टॉपिक को अलग-अलग पढ़ने के बजाय मैं कोशिश करूंगा कि आपको कुछ मैं रूल्स दे देता हूं इंपॉर्टेंट, भाई यहाँ पर ये वर्ब आएगी, यहाँ पर ये वर्ब आएगी, उनको आप दो चार बार पढ़ लेना, रिवाइज कर लेना और आपके एग्जाम में क्वेश्चन ठीक हो जाएंगे, ऐसी संभावना है। बाकी देखो आप कुछ नहीं कह सकते, हम तो मेहनत कर सकते हैं, तो हम लोग साथ मिलकर मेहनत करते हैं, इस टॉपिक को समझने की कोशिश करते हैं। ठीक है दोस्तों, देखते हैं Subject Verb Agreement को दोबारा एक बार और। देखिए अब Subject Verb Agreement, इसको सब्जेक्ट वर्ब कंकॉर्ड भी कहते हैं। क्या होता है टॉपिक है, मैं बता रहा था आपको, सब्जेक्ट और वर्ब के बीच में एक एग्रीमेंट होता है, अर्थात जो वर्ब होती है ना वो सदैव सब्जेक्ट के नंबर व नंबर यानी वचन, सिंगुलर प्लूरल, एक वचन बहुवचन, और सब्जेक्ट के पर्सन के अनुसार आती है। सब्जेक्ट के नंबर व पर्सन के अनुसार आती है। मतलब अगर सब्जेक्ट सिंगुलर है तो वर्ब सिंगुलर आएगी, सब्जेक्ट प्लूरल है तो वर्ब कैसी आ जाएगी दोस्तों, प्लूरल आ जाएगी। बहुत सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। जैसे आई ऑनेस्ट, तो आई के साथ क्या लगाओगे इज एम आर में से आप इज एम आर लगा दोगे, तो अपने क्या आ जाएगा, I am honest. You honest, तुम ईमानदार हो, तो क्या यू के साथ भी एम आएगा? नहीं, हमने बात की थी यू के साथ क्या लगाएंगे आप, आर लगाएंगे। ही ऑनेस्ट, वो ऑनेस्ट है तो ही के साथ क्या लगाएंगे, ही के साथ इज आएगा। दे ऑनेस्ट, वो ऑनेस्ट है तो ही का प्लूरल हो गया दे, और आप दे के साथ क्या लगा देंगे, आर लगा देंगे। ये बात हम थोड़ी देर पहले कर चुके हैं, ठीक है ना। I am honest, you are honest, he is honest, they are honest. ये बार बार वर्ब क्यों बदल रही है दोस्तों? वर्ब इसलिए बदल रही है क्योंकि यहाँ पे देखो कभी सब्जेक्ट आई है फर्स्ट पर्सन, कभी यू है second person, he third person. अच्छा दे भी थर्ड पर्सन था, इन दोनों में अलग अलग आंसर क्यों है? क्योंकि ही सिंगुलर है और दे प्लूरल है। तो जैसा सब्जेक्ट होगा ना वैसी वर्ब आएगी, इसे ही हम कहते हैं Subject Verb Agreement.
Is it clear? यहां तक बात क्लियर है। अब हम बात कर रहे थे जो आगे कि कौन कौन सी वर्ब सिंगुलर है और कौन कौन सी वर्ब प्लूरल है। तो दोस्तों मैंने इसमें क्या बताया आप लोगों को कि कौन सी वर्ब सिंगुलर होती हैं, मैंने क्या लॉजिक दिया था आपको बताइए, कौन सी वर्ब सिंगुलर होती हैं? वो सब वर्ब सिंगुलर होती हैं जिनमें एस और ई एस लगा होता है। क्या लगा होता है दोस्तों? एस और ई एस लगा होता है। देखो सिंगुलर वर्ब की बात करें तो देखो सब में एस और ई एस है, वर्ब एस और ई एस, डज में एस, ई एस, इज में एस, हैज में एस, वॉज में एस। जिन जिन वर्ब में एस होगा वो सारी वर्ब कौन सी होंगी? सिंगुलर। और जिन वर्ब में एस नहीं होगा वो वर्ब कौन सी होंगी? प्लूरल। आई क्या है इस रूल का? अपवाद है। आई सिंगुलर होते हुए भी वर्ब कौन सी लेता है? जनरली प्लूरल वर्ब लेता है। बस ये ध्यान रखना, यहां पर यहां आई के साथ वॉज आएगा। आई सिंगुलर होता है, वर्ब भी कौन सी ले रहा है? सिंगुलर ले रहा है। तो आई लफड़ा करता है, कभी एम ले रहा है, कभी वॉज ले रहा है, कभी हैव ले रहा है, कभी क्या है। आई को अलग याद कर लो तो आपको पूरे टेंस से संबंधित सब वर्ब्स के रूप में काम याद आ जाएगा। आप तुरंत देख लोगे जिस वर्ब में एस है वो वर्ब सिंगुलर है, जिस वर्ब में एस नहीं है वो वर्ब प्लूरल है। क्लियर है बात यहां तक आपको? ओके। अब सब्जेक्ट कौन कौन से सिंगुलर होते हैं, कौन कौन से प्लूरल होते हैं, उसके बारे में बात और कर लेते हैं, ठीक है ना। देखिए अब मैं सब्जेक्ट्स की बात कर रहा हूं, ये बहुत अच्छा रूल है। जो पहला रूल आप देख रहे हैं इसको पहले आप वैसे समझ लीजिए ऑरली। कुछ नाउन्स, कुछ सब्जेक्ट्स ऐसे होते हैं दोस्तों जिनमें ना आपको एस और ई एस लिखाई दिखाई देगा, ऐसा लगेगा कि साहब इसमें एस है। वर्ब में क्या लगेगा आपको, नाउन में क्या लगेगा? एस। देखो वैसे तो एस लगने से नाउन प्लूरल हो जाते हैं, उनमें भी एस लगा होगा। जैसे देखना आप, न्यूज क्या लगा हुआ है इसके अंदर? एस। एस लगने से नाउन कैसे हो जाते हैं? प्लूरल हो जाते हैं। तो क्या ये न्यूज भी प्लूरल है क्या? क्या न्यूज भी प्लूरल है क्या? नहीं, न्यूज दिखने में प्लूरल है बट वाकई में क्या होता है, वो सिंगुलर होता है। न्यूज समाचार, ये समाचार सही नहीं है, this news is not true, are not true नहीं आएगा। न्यूज दिखने में प्लूरल भले ही दिख रही हो बट सिंगुलर हो। दिखने में प्लूरल मतलब इन नाउन्स के साथ में एस लगा होगा, ई एस लगा होगा, आई ई एस लगा होगा, आई सी एस लगा होगा, S, E S, I C S, I E S, है ना, इस तरह से लगे होंगे इसके अंदर, समझ रहे हैं आप। तो ये होंगे दिखने में प्लूरल बट वाकई में ये होंगे सिंगुलर। जैसे न्यूज है, जैसे एक शब्द सुना होगा आपने, वेजेस, वेजेस, वेजेस यानी मजदूरी, उस अर्थ में तो ये बहुवचन होगा, लेकिन वेजेस का एक मतलब और होता है परिणाम।
वेजेस का एक अर्थ परिणाम भी होता है। परिणाम के अर्थ में ये भले ही दिखने में प्लूरल हो वेजेस, बट वर्ब सिंगुलर लेगा। वेजेस वर्ड है परिणाम। अच्छा, अगर वेजेस का मतलब मजदूरी हो तो फिर दो शब्द होते हैं, वेज और वेजेस। अगर मजदूरी है, मेहनताना है, तब फिर वेज सिंगुलर होगा और वेजेस प्लूरल होगा। लेकिन जब वेजेस, ये सब कब है, प्लूरल कब होगा, जब इसका मजदूरी, जो पैसा मिलता है मजदूरी करने में, हमारी वेजेस, उनकी वेजेस बहुत हाई हैं, वेजेस उस सेंस में प्लूरल होगा। लेकिन अगर वेजेस का मतलब परिणाम है तो उस सेंस में फिर सिंगुलर लेगा। अच्छा, इनके अलावा देखिए आप, कुछ ऐसे सब्जेक्ट्स के नाम भी हैं, कुछ विषय के नाम है। जैसे आपने सुना होगा मैथमेटिक्स, मैथमेटिक्स के लास्ट में क्या आ रहा है, आईसीएस। दिखने में प्लूरल लग रहा है बट वाकई में क्या होता है, ये सिंगुलर होता है, मैथमेटिक्स, ठीक है ना। ऐसे और भी बहुत सारे सब्जेक्ट्स के नाम है, mathematics, physics, statistics, acoustics, economics, civics, politics, electronics, English में होता है फनेटिक्स, लिंग्विस्टिक्स भाषा विज्ञान, ठीक है ना, अकूस्टिक्स ध्वनि विज्ञान। तो ऐसे बहुत सारे विषयों के नाम हैं जिनके लास्ट में एस या आई सी एस आते हैं। ये दिखने में भले ही प्लूरल हों बट वाकई में ये सिंगुलर होते हैं, तो इनके साथ हम वर्ब भी सिंगुलर ही यूज करेंगे, ठीक है ना। ऐसे कुछ विषय के नाम है, सब्जेक्ट के नाम है, कुछ ना इसी तरह हम देखें कुछ गेम्स के नाम है, कुछ खेल कूद के नाम है, स्पोर्ट्स एक्टिविटीज़ के नाम है। आपने सुना होगा बिलियर्ड्स, खेल का नाम है जो टेबल पे खेलते हैं, बिलियर्ड्स। बॉल्स, बॉल्स होती हैं, उसको एक, एक, एक स्टिक से मारते हैं, बिलियर्ड्स। कार्ड्स, ताश के पत्तों खेल, कार्ड्स। डार्ट्स, डार्ट्स एक खेल होता है, इसमें छोटे डार्ट्स होते हैं, छोटे छोटे एरोज होते हैं, उनको ना दीवार पे फेंक के निशाना बनाते हैं, ऐसे दीवार फेंक के इसे निशाना बनाते हैं, तो वो होता है डार्ट्स, कार्ड्स, ठीक है ना। ड्राफ्ट्स, शतरंज के खेल को ड्राफ्ट्स भी कहते हैं, draughts, dominoes, bowls, there are so many games जिनके लास्ट में एस लगा होता है, दिखने में प्लूरल होते हैं बट वाकई में वो सिंगुलर होते हैं। कुछ ऐसी एक्टिविटीज़ भी होती हैं जैसे जिम्नास्टिक्स, एथलेटिक्स, एक्रोबैटिक्स, एरोबिक्स, इनमें भी लास्ट में एस आ रहा है, दिखने में प्लूरल लग रहे हैं बट वाकई में ये सिंगुलर होते हैं। तो इनके साथ वर्ब भी कैसे यूज़ करते हैं हम लोग, सिंगुलर यूज़ करते हैं, ठीक है ना। कुछ सब्जेक्ट्स के नाम हो गए, कुछ गेम्स के नाम हो गए, कुछ बीमारियों के नाम होते हैं, कुछ डिजीज़ के नाम भी होते हैं दोस्तों।
कुछ डिजीज़ के नाम है, जैसे आपने सुना होगा मम्स, बच्चों की बीमारी होती है मम्स, गले की बीमारी होती है, गला फूल जाता है बच्चों का, गलफुग्गी है ना, ऐसा कुछ नाम होता है। तो मम्स, मीजल्स, खसरा, रिकेट्स जो विटामिन डी कमी से सूखा रोग हो जाता है, रिकेट्स, राय रेबीज़, रेबीज़ एक बीमारी सुना हो कुत्ते काटने से या ऐसे जानवर काटने से होती है। डायबिटीज़ सुना होगा आपने। पाइल्स, पाइल्स बीमारी होती है, ना उठा जाता है ना बैठा जाता है, बहुत भयानक बीमारी है। पाइल्स, डायबिटीज़, स्कबीज़ एक खुजली बीमारी होती है, स्कबीज़। तो ये कुछ बीमारियों के नाम हैं जिनके लास्ट में एस और एस लगा होता है, I S लगा होता है, दिखने में प्लूरल होते हैं बट वाकई में बीमारी के नाम है। बीमारी के नाम है तो बीमारी है, तो वर्ब सिंगुलर ही तो आएगी। पर दिखने में भले ही, फॉर्म में दिखने में भले ही प्लूरल हो बट मीनिंग तो सिंगुलर है। तो जैसा मीनिंग वैसी वर्ब, जैसा सब्जेक्ट वैसी वर्ब। तो चाहे वो सब्जेक्ट के नाम हो, चाहे गेम्स के नाम हो, चाहे डिजीज़ के नाम हो, चाहे देश के नाम हो। कुछ कंट्रीज़ के नाम होते हैं दोस्तों, कुछ देश के नाम होते हैं। जैसे आपने सुना होगा the West Indies, the West Indies, the Netherlands, the Philippines, the United States, Athens, Brussels. ये कुछ देश शहर इनके नाम हैं जिनके लास्ट में एस लगा होता है। दिखने में प्लूरल हो बट वाकई में क्या होते हैं, ये सिंगुलर होते हैं। तो वर्ब भी कैसे लगाएंगे आप, सिंगुलर लगाएंगे। ऐसे ना कुछ बुक्स के नाम भी हैं, कुछ किताबों के नाम हैं, कुछ मूवीज़ के नाम हैं जिनके लास्ट में एस लगा होता है, बट चूंकि कोई बुक का नाम है, कोई मूवी का नाम है, तो वर्ब तो इनमें सिंगुलर ही लगाएंगे। जैसे अगर हम बात करें बुक के, आपने सुना होगा थ्री मस्कीटियर्स, आपने सुना होगा द अरेबियन नाइट्स, आपने सुना होगा गुलिवर्स ट्रैवल्स, आपने सुना होगा टू स्टेट्स, चेतन भगत ने लिखी है। तो इस तरह के जो बुक्स के नाम होते हैं उन दिखने भले ही प्लूरल हों बट वाकई में वो सिंगुलर होते हैं, तो वर्ब भी सिंगुलर ही आएगी। ऐसे उस मूवीज़ के नाम है, थ्री इडियट्स सुना होगा आपने, भारत की बहुत अच्छी मूवीज़ में रही है। आपने सुना होगा स्टार वॉर्स, तो दिखने में प्लूरल है बट एक मूवी का नाम है। Star Wars is a movie of aliens, Three Idiots is a movie of friends, is a movie of how to choose your career.
तो मेरा कहने का मतलब ये है कि भले ही दिखने में ये प्लूरल हो, फॉर्म में प्लूरल हो, बट ये चूंकि मीनिंग में सिंगुलर होते हैं, अतः इनके साथ हम वर्ब भी सिंगुलर ही यूज करेंगे, ठीक है ना। तो ये सब चीजें मैं आपको पीपीटी के थ्रू बहुत अच्छे तरीके से समझाने की कोशिश करता हूं। एक बार समझ में आ गया। इसका ये, इस रूल का निचोड़ ये है कि कुछ ऐसे नाउन्स हैं जिनके लास्ट में आपको एस लिखे हुए दिखाई देंगे, लेकिन वो प्लूरल नहीं होते, वो एक्चुअली एस लग ही रहा है, स्पेलिंग में ही है, बट वाकई में तो वो सिंगुलर होते हैं। अब चूंकि वो सिंगुलर होते हैं तो इनके साथ वर्ब भी कैसे लगाएंगे आप, सिंगुलर ही लगाएंगे, ठीक है ना। अगर इसमें कुछ छोटे मोटे किंतु परंतु हैं तो वो एक उदाहरण के साथ हम लोग कर लेते हैं। देखिए आप समझने की कोशिश करना, ये रूल क्या है। कुछ सब्जेक्ट्स, कुछ नाउन्स दिखने में प्लूरल होते हैं। दिखने में कैसे लगेंगे? प्लूरल। दिखने में प्लूरल मतलब उनमें एस होगा, ई एस होगा, आई एस होगा, आई सी एस होगा, इस तरह से लिखा होगा। दिखने में प्लूरल होंगे लेकिन वास्तव में वे सिंगुलर होते हैं, तो इनके साथ वर्ब भी कैसे यूज करेंगे दोस्तों, हम लोग सिंगुलर ही यूज करेंगे, ठीक है ना। कुछ नाउन्स, वो English में लिखवा दिया मैंने बात वाली, प्लूरल इन फॉर्म, दिखने में फॉर्म में प्लूरल होते हैं बट सिंगुलर इन मीनिंग, लेकिन अर्थ में वो सिंगुलर होते हैं। तो इनके साथ वर्ब भी कैसे लगाओगे आप, सिंगुलर लगाओगे। जैसे एक वर्ड है न्यूज, समाचार, एक वर्ड है वेजेस, वेजेस यानी परिणाम। परिणाम के अर्थ में ये सिंगुलर वर्ब लेगा। और मैं क्या बता रहा था आपको, अगर वेजेस का मतलब मजदूरियां हो जाए तो फिर प्लूरल वर्ब लेगा। वेजेस के दो मतलब होते हैं, मजदूरियां और परिणाम। परिणाम के अर्थ में सिंगुलर वर्ब लेगा, मजदूरियों के अर्थ में वो प्लूरल वर्ब लेगा। क्लियर है बात? और देखो सब्जेक्ट्स के नाम है, मैंने बहुत सारे नाम लिखवा दिए आपकी जानकारी के लिए वैसे ही, बाकी तो कॉन्सेप्ट तो आपको मैथमेटिक्स से समझ में आ जाएगा। मैथमेटिक्स के लास्ट में एस लग रहा है, दिखने में प्लूरल है, बट वाकई में तो एक विषय का नाम है, तो विषय का नाम अगर हो तो फिर वर्ब सिंगुलर लगेगी। ऐसे इकोनॉमिक्स विषय, अर्थशास्त्र, स्टैटिस्टिक्स सांख्यिकी, फिजिक्स भौतिक विज्ञान, पॉलिटिक्स राजनीति विज्ञान या राजनीति, सिविक्स नागरिक शास्त्र, अकाउंट्स लेखा शास्त्र, लिंग्विस्टिक्स भाषा शास्त्र, भाषा विज्ञान, फोनेटिक्स ये how to speak, how to pronounce a word by human beings, आदमी कैसे बोलेंगे, science of sound of human speech, हमें बोलना कैसे है अंग्रेजी शब्द को अंग्रेजी में किस तरह उच्चारण करना है, ये जो हमें बताए उस, उस स्टडी को, उस नॉलेज को आप क्या कहते हैं दोस्तों, फोनेटिक्स कहते हैं। तो विषय का नाम है, इसके साथ सिंगुलर वर्ब यूज होगी अगर वो विषय के नाम के रूप में यूज होता है। ऐसे अकूस्टिक्स, अकूस्टिक्स यानी ध्वनि विज्ञान, इथिक्स नीतिशास्त्र, इलेक्ट्रॉनिक्स ये सब जो आप देख रहे हैं, इन सब विषयों के नाम के साथ में एस लग रहा है। दिखने में प्लूरल हैं बट वाकई में ये सिंगुलर होती हैं, तो वर्ब भी कौन सी लगाओगे आप, इसमें सिंगुलर ही लगाओगे, ठीक है ना। और देखिए आप आगे बढ़ते हैं, कुछ नेम ऑफ डिजीज हैं, कुछ बीमारियों के नाम हैं, जैसे डायबिटीज़, रेबीज़, मीजल्स, खसरा, मम्स, कन्फर्ड या गलफुंगी, नाम भी लिख दिया मैंने हिंदी में, आपको दिक्कत ना आए। रिकेट, सूखा रोग, स्कबीज, एक खुजली की बीमारी होती है, इससे त्वचा स्किन खराब होने लगती है, और ऐसी कुछ बीमारी है शिंगल्स भी है, त्वचा रोग होता है भी, एक खुजली टाइप का कुछ बीमारी होती है, लाल लाल से धब्बे बन जाते हैं, रेड स्पॉट्स, सिंगल्स, स्कैबीज, तो कुछ नेम ऑफ डिजीज़ हैं। ऐसे कुछ नेम ऑफ गेम्स, खेल के नाम हैं, कुछ एक्टिविटीज़ हैं, बिलियर्ड्स, बॉल्स, बॉल्स भी अंग्रेजों खेल होता है, कुछ वो ऐसे फेंकते हैं किसी ऐसे कुछ बॉल्स वॉल्स को किसी एक कटोरे वटोरे में ऐसे डालते हैं उसको, ऐसा कुछ खेल होता है। डार्ट्स, वो तीर वाला छोटे छोटे तीर जो दीवार फेंकते हैं वो डा डार्ट्स हो गया। डोमिनोज, पाशे का खेल होता है, पासे वगैरह फेंकते हैं, नहीं खेलते लूडो वगैरह, उस टाइप का एक खेल होता है डोमिनोज। और देखो डोमिनोज एक पिज़्ज़ा सेंटर भी है, पिज़्ज़ा हट भी टाइप जो जहाँ पिज़्ज़ा बनते हैं, तो वो यहीं से बड़ा उसका लिया उन्होंने बच्चों के नाम से हिसाब से। ड्राफ्ट्स, ड्राफ्ट्स बोलते हैं इसको उच्चारण, D R A U G S T S, शतरंज खेल है। एथलेटिक्स, एरोबिक्स, एक्रोबैटिक्स, जिम्नास्टिक्स, ये कुछ एक्टिविटीज़ हैं। ये भी दिखने में प्लूरल लग रही हैं बट ये सब सिंगुलर होते हैं, तो वर्ब भी कौन से लगाएंगे इसमें आप, सिंगुलर ही लगाएंगे। फिर देखो कुछ बुक्स के नाम है, कुछ मूवीज़ के नाम है। थ्री मस्कीटियर्स एक बुक का नाम है, बहुत फेमस बुक है। आर्म्स एंड मैन एक बुक का नाम है। The Arabian Nights, Gulliver's Travels, हाँ Gulliver's Travels, Wuthering Heights, Two States, Three Idiots, Star Wars, ये मूवीज़ के नाम हो गए। वदरिंग हाइट्स, टू स्टेट्स, ये सब बुक्स के नाम हैं। तो बुक्स के नाम के साथ, मूवीज़ के नाम के साथ दिखने भले ही प्लूरल लगते हो बट सिंगुलर वर्ब यूज़ करते हैं। अब देखो इसमें अगर कुछ इधर उधर की बात हो जाए, कुछ एक दो रूल्स थोड़े एक्स्ट्रा भी लगते हैं कई बार, वो उस पर बात भी कर लेंगे। बट जनरली ये जो बीमारियों के नाम, गेम्स के नाम, मूवीज़ के नाम, और हमने बात करी अब आ, क्या बोलते हैं उसको, सब्जेक्ट्स के नाम, ये दिखने में प्लूरल लगते हो बट कई बार ये सिंगुलर ही होते हैं, तो उनके साथ वर्ब भी कौन से लगाओगे आप, सिंगुलर ही लगाओगे। दिखने में प्लूरल लगेंगे बट वाकई में सिंगुलर होते हैं, तो वर्ब भी कौन सी लगाओगे आप, सिंगुलर का यूज़ करोगे, ठीक है ना। देखिए आप, मैं कुछ आपको एग्जाम्पल्स देता हूँ इसके ऊपर। हाँ, ये कुछ देश के नाम बता रहा था आपको मैं, name of countries, United States, the West Indies, the Philippines, the Netherlands, Athens, Wales, Brussels. Example देखो दोस्तों, द न्यूज़ नॉट ट्रू, खबर सच नहीं थी।
The news is not true, भले ही दिखने में प्लूरल लग रहा हो बट सिंगुलर होता है, तो वर्ब भी कौन से लगाएंगे, सिंगुलर लगाएंगे। नो न्यूज गुड न्यूज, मुहावरा भी है, English में बोलते हैं no news is good news. अगर किसी को समाचार नहीं है इसका मतलब सब कुछ बढ़िया चल रहा है। समाचार जनरली तभी आते हैं जब कुछ गड़बड़ होती है, जब कुछ मामला इधर उधर हो जाता है। सब कुछ स्मूथली चल रहा है तो कोई दिक्कत नहीं होती। No news is good news, is आएगा इसमें। The wages of sin, क्या इस वेजेस का मतलब यहाँ मजदूरियां हैं या वेजेस का मतलब परिणाम है? देखते हैं। Wages of sin death, sin यानी होता है पाप, पाप की मजदूरियां मौत होता है, या पाप का परिणाम बुरा होता है, डेथ होती है, आपको मृत्यु के रूप में ही मिलता है। तो ये मजदूरियां होना चाहिए कि परिणाम होना चाहिए? परिणाम का अर्थ आ रहा है। पाप का परिणाम आपको डेथ के रूप में देखना पड़ता है, बुरे के रूप में देखना पड़ता है। तो death of the wages of sin is death, easy आएगा। ये ऑप्शन है, इज एम आर में से क्या लगाओगे। फिर देखिए आप, mathematics an interesting subject, mathematics एक इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है, एक बढ़िया सब्जेक्ट है। मैथमेटिक्स सब्जेक्ट में देख रहा है तो आप क्या लगा देंगे दोस्तों, इसका यूज कर देंगे। Mathematics is an interesting subject, एक बढ़िया सब्जेक्ट होता है। आगे देखो, हिज मैथमेटिक्स एक्सीलेंट, यहां थोड़ा सा क्वेश्चन को घुमा दिया गया है। आप देखना, हिज मैथमेटिक्स, उसकी गणित, हिज मैथमेटिक्स, अभी क्या विषय की बात कर रहा है, कुछ और अर्थ है, देखते हैं आगे। एक्सीलेंट है, उसकी गणित शानदार है, उसकी गणित अच्छी है। तो उसकी गणित अच्छी मतलब गणित विषय की बात कर रहा है या उसके गणित की जो जानकारी है, जो गणित के जो जोड़ बाकी गुणा भाग हैं, जो गणित की जो कैलकुलेशंस वो करता है, क्या करता है गणित की जो कैलकुलेशंस वो करता है वो शानदार, तुरंत गुणा भाग तुरंत जोड़ बाकी करता है वो। तो हिज मैथमेटिक्स मतलब उसकी मैथमेटिक्स की जो कैलकुलेशंस हैं वो अच्छी हैं, वो शानदार हैं, आर एक्सीलेंट। अगर विषय का नाम से साथ में अगर कोई ऐसे हिज माई हर, जिसको हम कहते हैं पजेसिव डिटर्मिनर जोड़ दे, his my her your, your mathematics, her mathematics, my mathematics, his mathematics, या ऐसे कर दे द मैथमेटिक्स ऑफ राम, राम की mathematics, the mathematics of my friend, तब भी वो उसकी जानकारी, उसकी जो अर्थ बदल जाएगा, विषय का अर्थ ना रह करके उसकी कैलकुलेशंस या कोई और अर्थ हो जाएगा, अर्थ बदल जाएगा। कब? जब इन विषय के नाम से पहले आप हिज हर योर, जिसको हम पजेसिव डिटर्मिनर कहते हैं, वो आ जाए, या द वगैरह आ जाए, द मैथमेटिक्स ऑफ राम, या फिर राम्स मैथमेटिक्स ऐसे आ जाए, राम्स मैथमेटिक्स, राम की गणित शानदार है, राम्स मैथमेटिक्स, तब भी जो है आप फिर उसका अर्थ बदल जाता है। और जैसे विषय का अर्थ न रह करके दूसरे अर्थ में यूज करते हैं तो ऐसे याद रख लो आप, तो फिर आप वर्ब प्लूरल लगाओ। अगर सिंपली विषय दे रखा है तो सिंगुलर लगा दो, इज आएगा, इसका यूज करेंगे। लेकिन मैथमेटिक्स से पहले his, your, माई ये आ जाए, या राम का सीता का ये आ जाए, या द मैथमेटिक्स द आ जाए, द मैथमेटिक्स ऑफ राम, तो फिर ये अर्थ बदलने के रूप में हो जाते हैं, फिर ये प्लूरल हो जाते हैं, और प्लूरल हो जाते हैं तो फिर वर्ब भी कौन सी लगाओगे आप, प्लूरल का यूज करोगे। मैं इसको रूल के रूप में आपको समझाता हूं दोस्तों, क्या बात है। देखिए, यदि सब्जेक्ट के नाम से पूर्व, नियम आगे वाला, सब्जेक्ट जो थे ना अभी थोड़ी देर पढ़ रहे थे मैथमेटिक्स या और सब्जेक्ट्स भी हैं, इनके नाम से पूर्व कोई आर्टिकल द आ जाए या तो या पजेसिव डिटर्मिनर आ जाए, जैसे my, your, his, her etcetera ये आ जाए, या पजेसिव नाउन आ जाए, जैसे कि राम का राम्स, सीताज, ठीक है ना, ऐसे कोई नाम के साथ ऐसे अपोस्ट्रोफी एस आ जाए, तो फिर इन सब्जेक्ट्स का मीनिंग प्लूरल सेंस में हो जाता है। इनका जो अर्थ है वो कैसा हो जाता है, प्लूरल सेंस में हो जाता है। क्योंकि मीनिंग प्लूरल हो जाता है तो फिर वर्ब भी कैसी लगाओगे, वर्ब भी प्लूरल ही लगाओगे। कब कब, अगर द आ जाए, इन शॉर्ट पढ़ लिया, द आ जाए, या पजेसिव डिटर्मिनर आ जाए, या पजेसिव नाउन आ जाए, पजेसिव डिटर्मिनर या पजेसिव नाउन। पजेसिव नाउन क्या होता है, जैसे राम्स, राम, सीताज, और फिर सब्जेक्ट, फिर विषय का नाम अगर आ जाता है तो प्लूरल मानते हैं, इसलिए वर्ब कौन सी लगाते हैं फिर हम लोग, प्लूरल लगाते हैं। बहुत बढ़िया रूल से तरीके से मैंने आपको बात समझा दी। विषयों के नाम से पहले साथ में वर्ब सिंगुलर आती है, लेकिन अगर विषयों के नाम से पहले द आ जाए, my, your, his possessive determiner आ जाए, या राम, सीता ऐसे करके पजेसिव नाउन आ जाए, तो फिर इन विषयों के अर्थ बदल जाते हैं, ये नाम ना होकर इनके अलग अर्थ में यूज होते हैं, प्लूरल अर्थ हो जाता है, इनका प्लूरल सेंस हो जाता है। तो फिर वर्ब भी कैसी लगाओगे आप, प्लूरल ही लगाओगे। जैसे politics a boring subject, politics एक बोरिंग सब्जेक्ट है। क्या इस पॉलिटिक्स से पहले द लगाया क्या? नहीं लगाया। क्या पॉलिटिक्स से पहले माई पॉलिटिक्स, योर पॉलिटिक्स ऐसे कुछ वर्ड डिटर्मिनर लगाए क्या? नहीं लगाए। क्या इससे पहले ऐसे लगाए क्या कि, अ, Sonia Gandhi's politics, Modi's politics, Rahul Gandhi's politics, Kejriwal's politics, ऐसा कुछ संबंध जोड़ा है क्या पजेसिव नाउन से, पजेसिव डिटर्मिनर से? नहीं जोड़ा। सिंपली विषय का नाम दिया और आगे बात देखो, बोरिंग सब्जेक्ट होता है।
तो ये सिंपल बात कर रहा है सब्जेक्ट के रूप में। सब्जेक्ट के रूप में बात कर रहा हो तो वर्ब सिंगुलर आएगी। Is is are में से आप इज लगा दो। Politics is a boring subject, जैसे history is a boring subject, English is a boring subject, ऐसा लोग बोल सकते हैं जिनको पसंद नहीं होता। ओके, अब यहां क्या किया हमने अगले क्वेश्चन देखा, पॉलिटिक्स के पहले द लगा दिया। पॉलिटिक्स से पहले क्या लगा दिया दोस्तों हमने? द लगा दिया। इसका मतलब अर्थ बदलेगा। The politics of Sonia, Sonia की पॉलिटिक्स डर्टी है, गंदी है। The politics of Sonia are dirty, वो डर्टी है, ठीक है ना। अब प्लूरल आ जाएगा, क्योंकि यहां पॉलिटिक्स का मतलब क्या है दोस्तों, यहां मतलब बदल गया इसका, पॉलिटिकल व्यूज हो गया है। क्या अर्थ हो गया इसका? पॉलिटिकल व्यूज। सोनिया की पॉलिटिक्स मतलब उसकी जो पॉलिटिकल जो विचारधारा है, उसकी जो पॉलिटिकल ट्रिक्स चालबाजियां हैं, वो जो हैं वो डर्टी हैं। तो अर्थ बदल जाता है, प्लूरल हो जाता है। पॉलिटिकल व्यूज, क्या अर्थ हो गया इसका? पॉलिटिकल व्यूज। अब व्यूज तो प्लूरल हो गए ना, ऐसे कैलकुलेशंस हो गया था पिछले सवाल में, तो अर्थ बदल जाते हैं, अर्थ प्लूरल सेंस में हो जाते हैं। और जैसे अर्थ प्लूरल सेंस में चले जाएंगे फिर आपको वर्ब प्लूरल लगानी पड़ेगी, ठीक है ना। और देख लीजिए आप एग्जाम्पल्स के। Statistics a scoring subject, subject की बात कर रहा है, सिंगुलर वर्ब आ जाएगी। स्टैटिस्टिक्स स्कोरिंग सब्जेक्ट होता है, इस स्कोरिंग सब्जेक्ट, ठीक है। दी अनएम्प्लॉयमेंट स्टैटिस्टिक्स, स्टैटिस्टिक्स से पहले ये द आ गया, द आ जाए, माई आ जाए, राम्स आ जाए। इन शॉर्ट अगर हम बात करें पजेसिव नाउन, पजेसिव डिटरमिनर या द आर्टिकल आ जाए, और क्या कह रहा है देखो आप, तो अर्थ बदल जाता हो, प्लूरल हो जाता है, तो वह प्लूरल लगाओ। The unemployment statistics disturbing, unemployment यानी बेरोजगारी के जो स्टैटिस्टिक्स हैं, जो आंकड़े हैं, वो डिस्टर्ब करने वाले हैं। कौन से आंकड़े डिस्टर्ब करने वाले हैं? Unemployment statistics. तो यहां पर स्टैटिस्टिक्स का मतलब आंकड़े हो गया। Generally statistics are misleading, mislead भी करते हैं। कोई आंकड़े अपने पक्ष में दिखाता है, दूसरी गवर्नमेंट, दूसरी कंपनी अपने पक्ष में दिखाती है। तो स्टैटिस्टिक्स आंकड़े के अर्थ में भी होता हो तो फिर वो आंकड़े तो प्लूरल हो गया, तो फिर वर्ब भी कौन सी लगाओगे आप? प्लूरल का यूज करोगे। तो स्टैटिस्टिक्स आर डिस्टर्बिंग, यहाँ आर का यूज किया जाएगा, ठीक है ना। फिर देखिए acoustics a science of sound. Acoustics क्या है दोस्तों? ए साइंस ऑफ साउंड है, विज्ञान की, सॉरी साइंस ऑफ साउंड, ध्वनि की विज्ञान है। ये क्या होता है, जैसे मैं मान लो जिस स्टूडियो में मैं भी शूटिंग कर रहा हूं, उसकी अकूस्टिक्स अच्छी है कि नहीं है पता कैसे चलेगा? अगर मेरी आवाज इस स्टूडियो से बाहर ना जा रही हो और बाहर की कोई आवाज अंदर ना आ रही हो, ऐसा जब इस भवन को, इस चैम्बर को ऐसा बनाया जाए तो उसके लिए जो आपको साइंस की टेक्नोलॉजी यूज करनी पड़ेगी उसे हम कहते हैं acoustics. Acoustics is a science of sound, वो साउंड की एक साइंस होती है। जब देखना तो बड़े बड़े ऑडिटोरियम्स या सिनेमा हॉल्स होते हैं, उनका अगर गेट बंद हो जाता है तो अंदर की आवाज बाहर नहीं आती, बाहर की आवाज अंदर नहीं आती। जैसे आप सिनेमा हॉल गेट खोलो, भाई साहब उसकी अंदर की आवाज बाहर जाएगी। जैसे गेट बंद हो गया ना बाहर की आवाज अंदर, ना अंदर की आवाज बाहर। तो उसका अकूस्टिक बहुत अच्छा है। Acoustics of this hall, the लग गया देखो आप, the acoustics of this hall, इस हॉल की, सिनेमा हॉल की या ऑडिटोरियम की जो अकूस्टिक्स है नॉट वेरी गुड, वो कोई बहुत अच्छी नहीं है। तो आप क्या करेंगे इसके अंदर आर प्लूरल लगाएंगे, इसमें लगाएंगे इज। ठीक है, आगे देखो आप, ये विषय वाली बात समझ में आ गई आपको। फिर देखो मीजल्स बीमारी का नाम है, दिखने में प्लूरल है, एक के उदाहरण समझ में आ गई सारी बात आप लोगों को। दिखने में प्लूरल है बट वाकई में बीमारी का नाम है, एक बीमारी होती है मीजल्स, खसरा, ये सब बीमारी बात नहीं कर रहा है, एक बीमारी की बात करता है खसरा। तो एस लगा हुआ है लेकिन ये है सिंगुलर बीमारी, तो वर्ब आएगी सिंगुलर, इज लगा दो। Measles is a fatal disease for children, measles जो होती है वो बच्चों के लिए एक फेटल डिजीज है, एक घातक बीमारी है। Billiards my favourite game, billiards मेरा फेवरेट गेम है, तो यहाँ लगा देंगे आप इज, मेरा गेम है फेवरेट, इजी लगेगा। Acrobatics not easy to learn, acrobatics को सीखना आसान नहीं होता। एक्रोबैटिक्स क्या होता है, ये आपने देखा होगा जो कलाबाजियां दिखाते हैं, उछल के आग में से कूदना, रस्से पे बैलेंस बना के चलना, ठीक है ना। तो इस तरह जो ये कलाबाजियां जो होती हैं उनको कहते हैं हम English में एक्रोबैटिक्स। एक होता है एरोबिक्स, जो थोड़ा नाम लिखवाया था आपको मैंने। एरोबिक्स क्या होता है, एक एक्सरसाइज होती है म्यूजिक के साथ में, हार्ट भी ठीक रहता है, बॉडी फिटनेस रहती है। कई महिलाओं को जब वेट कम करना होता है तो उनको सलाह दी जाती है कि आप, आपको डांस का शौक तो है ही, आप एक काम करो एरोबिक्स की क्लास ज्वाइन कर लो, तो वहाँ आपका शौक, डांस का शौक भी पूरा हो जाएगा, साथ में शरीर का थोड़ा सा एनर्जी भी लगेगी, तो आपको उससे थोड़ी फिटनेस आ जाए बॉडी के अंदर। तो वो होता है एरोबिक्स और ये है एक्रोबैटिक्स। एक्रोबैटिक्स मतलब कलाबाजियों की जो करतब होते हैं उनको बोलते हैं acrobatics. Acrobatics not easy to learn, तो एक, एक एक्टिविटी है, इसमें इसका यूज करेंगे। Acrobatics is not easy to learn. ठीक है दोस्तों, तो I hope ये बात समझ आ रही होंगी आप लोगों को। और देखते हैं आगे चलते हैं।
एक दो एग्जाम्पल और देखिए। द अरेबियन नाइट्स एक बुक का नाम है, बच्चों की बहुत अच्छी कहानियां हैं इसमें। इसमें कहते हैं वन थाउजेंड वन स्टोरीज हैं अलग अलग। वो आपने सुना होगा अली बाबा चालीस चोर और इस तरह जो कहानियाँ, जिन वाली कहानियाँ, वो सब कहीं ना कहीं अरेबियन नाइट्स से ली गई हैं। बहुत अच्छी किताब है। टू यंग पीपल, वर्ब है अपील और अपील्स। अरेबियन नाइट्स जो बुक है ना, बुक की बात कर रहे हैं, देखो यहाँ पे टू यंग पीपल, वो यंग पीपल को अपील करती है, अपनी तरफ आकर्षित करती है। अब अरेबियन नाइट्स सिंगुलर वर्ब है, सिंगुलर सब्जेक्ट है कि प्लूरल है? दिखने में ऐसा लग रहा है, बट एक बुक का नाम है द अरेबियन नाइट्स, तो चूंकि एक बुक का नाम है, तो बुक का नाम एक बुक है तो सिंगुलर आएगी और सिंगुलर वर्ब में एस लगता है। तो अपील वर्ब सिंगुलर है कि अपील सिंगुलर है? एस किसमें लग रहा है दोस्तों? एस लग रहा है अपील्स में। तो जिस वर्ब में एस लगता है ना, वो वर्ब होती है सिंगुलर। तो द अरेबियन नाइट्स अपील्स, ये आंसर आएगा, appeals. The United States the richest country in the world. United States दुनिया की सबसे रिचेस्ट कंट्री है। तो ये अलग-अलग देश है कि एक ही देश है? देश एक ही है, इसमें पचास बावन स्टेट्स वहां पर यूनाइट हुए हैं। तो ये भले ही दिखने में प्लूरल लगता हो, United States, the Philippines, the Netherlands, the West Indies, but एक देश का नाम जब ये होते हैं तो फिर ये एक ही सिंगुलर मीनिंग रखते हैं और वर्ब भी सिंगुलर आएगी। तो the United States is the richest country in the world, is use करेगी, ठीक है ना। ये रूल समझ में आ गया। अब इससे जस्ट ऑपोजिट एक रूल है, जस्ट ऑपोजिट। वो रूल क्या कहता है दोस्तों? वो कहता है कि कुछ नाउन्स दिखने में सिंगुलर लगेंगे, दिखने में सिंगुलर होंगे, मतलब उनमें एस और एस नहीं होगा, बट वाकई में वो प्लूरल होते हैं। तो चूंकि वो प्लूरल होते हैं तो फिर उनके साथ वर्ब भी प्लूरल ही यूज करेंगे। मैं रिपीट कर रहा हूं, कुछ नाउन्स, कुछ सब्जेक्ट्स दिखने में सिंगुलर, दिखने में सिंगुलर मतलब इनके लास्ट में एस और एस नहीं लगा होगा, दिखने में सिंगुलर होते हैं लेकिन वास्तव में तो वे प्लूरल होते हैं, वास्तव में प्लूरल होते हैं। तो फिर चूंकि प्लूरल होते हैं इनके साथ में प्लूरल वर्ब का यूज करेंगे। कुछ नाउन्स दिखने में सिंगुलर होते हैं लेकिन वास्तव में वे प्लूरल होते हैं, तो फिर जब चूंकि वास्तव में प्लूरल होते हैं तो फिर इनके साथ हम लोग वर्ब भी कैसे यूज करेंगे दोस्तों? प्लूरल ही यूज करेंगे।
कुछ नाउन्स दिखने में सिंगुलर होते हैं लेकिन वास्तव में प्लूरल होते हैं, अतः इनके साथ प्लूरल वर्ब का यूज किया जाएगा। ठीक है ना। Nouns singular in form but plural in meaning. तो चूंकि मीनिंग में प्लूरल होते हैं तो वर्ब भी कैसे लेंगे, प्लूरल ही लेंगे। जैसे कौन-कौन से नाउन्स हैं दोस्तों, पीपल, लोग। अब देखो पीपल में कहीं एस लिखा हुआ दिख रहा है क्या आप लोगों को? लिखा हुआ नहीं है, बट पीपल का मतलब क्या होता है, लोग, बहुत सारे लोग होते हैं, एक आदमी के लिए तो बोलते नहीं है, तो पीपल बहुवचन होता है, एस नहीं है फिर भी ये बहुवचन प्लूरल होता है। ऐसे ही पुलिस या पुलिस, इसके लास्ट में एस नहीं है, देखो आप P O L I C E, S नहीं है, दिखने में सिंगुलर लग रहा है बट वाकई में प्लूरल होता है। ऐसे ही कैटल, मवेशी, दूध देने वाले जानवर, लाइव स्टॉक, पशुधन, सारे जानवर जितने भी जानवर होते हैं जो बेचने खरीदने में काम आते हैं। पोल्ट्री, पोल्ट्री जो मुर्गी बतख वगैरह जो होती हैं। वर्मिन जो कीड़े मकोड़े होते हैं, कीड़े वगैरह, वर्मिन। जेंट्री, जेंट्री होते हैं ये हाई क्लास के लोग, जेंट्री। पीजेंट्री मतलब किसान वर्ग, जो मेहनत कश जो लोग होते हैं, किसान वर्ग, पीजेंट्री। क्लर्जी, ये पादरियों का समूह होता है, पादरियों के ग्रुप को क्लर्जी कहते हैं। कहने का मतलब ये है कि जितने भी आप नाम देख रहे हैं, चाहे पीपल हो, चाहे पुलिस हो, चाहे कैटल, लाइव स्टॉक, पोल्ट्री, वर्मिन, चाहे वो जेंट्री हो, चाहे पीजेंट्री हो, चाहे क्लर्जी हो, इनमें किसी में भी एस नहीं लग रहा है। दिखने में ये सब सिंगुलर है बट वाकई में ये प्लूरल होते हैं। तो फिर इनके साथ आप वर्ब भी कैसे यूज करेंगे दोस्तों, प्लूरल ही यूज करेंगे। ठीक है ना। आप एग्जाम्पल देख लीजिए, उससे आपको बात समझ में आ जाएगी। देखिए दोस्तों, cattle grazing in the field, मवेशी खेत में चर रहा है, चर रहे हैं। हिंदी में क्या बोलते हैं, मवेशी खेत में चर रहा है, चर रहे हैं, चर रहे हैं। कैटल मतलब गाय भैंस वगैरह जो दूध देने वाले जानवर हैं वो एक साथ हैं, चार पांच गाय, चार पांच भैंस, या मतलब एक से ज्यादा तो है पक्का है। कैटल ग्रुप के लिए होता है पूरा यूज, तो यहाँ वॉज नहीं आएगा, वर यूज करेंगे। Cattle were grazing in the field, खेत में चर रहे थे। The police arrested the thief, police ने चोर को गिरफ्तार कर लिया। तो पुलिस, अगर ये कहता पुलिसमैन ने गिरफ्तार कर लिया, पुलिस वाले ने गिरफ्तार कर लिया, तो फिर एक हो जाता पुलिसमैन। जैसे हम लोग हिंदी बोलते हैं यार जब मैं रास्ते में जा रहा था तो मैंने चौराहे पर ना आ, पुलिस देखी, चौराहे पर पुलिस देखी, इसका मतलब क्या एक आदमी को देखा या कोई पूरी गाड़ी भरी हुई थी या कोई दस बीस लोग खड़े हुए थे एक साथ, दस बीस लोग एक साथ खड़े हुए थे, पुलिस खड़ी थी, पुलिस वाला खड़ा था, पुलिसमैन एक, पुलिस वुमन एक। कल उसके घर में पकड़ने पुलिस आ गई, तो पुलिस आ गई मतलब आठ दस लोग आ गए। तो पुलिस दिखने में भले ही सिंगुलर हो बट प्लूरल होती है, तो वर्ब प्लूरल लेगी। अब बताओ, जैसे वॉज वर्ब में से प्लूरल वर्ब वर्ब थी, हैज हैव में से प्लूरल प्लूरल वर्ब कौन सी है? देखना आप, हैज में आप देख रहे हैं एस है, तो जिस वर्ब में एस लगता है वो वर्ब तो सिंगुलर होती है, जिसमें एस नहीं लगता है वो वर्ब प्लूरल होती है।
तो प्लूरल आएगा तो हैव आएगा। एस तो सिंगुलर होता है, एस लगने से सिंगुलर होता है, एस नहीं होता और प्लूरल होती है, हैव आ जाए। दिस पोल्ट्री माइन, ये पोल्ट्री मेरी है, ये मुर्गियां मेरी हैं, पोल्ट्री मेरी है, सिंगुलर वर्ब आएगी प्लूरल, प्लूरल, प्लूरल कौन सी है? Are. Vermin destroy our property and carry disease. Vermin हमारी प्रॉपर्टी को डिस्ट्रॉय करती है, नष्ट करती है और बीमारियां भी लेकर आती है। तो वर्मिन क्या होते हैं? मैंने कहा था वर्मिन होते हैं कीड़े मकोड़े, खासकर जो हानिकारक हार्मफुल जो कीड़े होते हैं उन्हें आप वर्मिन कहते हैं, बट कीड़ों के लिए यूज करते हैं, कीड़ों के समूह को आप वर्मिन कहते हैं। तो प्लूरल होगा, प्लूरल वर्ब आएगी। तो डिस्ट्रॉय प्लूरल है कि डिस्ट्रॉयज प्लूरल है? भाई जिस भी वर्ब में एस लग जाता है ना वो वर्ब तो सिंगुलर होती है, तो डिस्ट्रॉय प्लूरल है। Vermin destroy, vermin destroy our property, vermin हमारी प्रॉपर्टी को डिस्ट्रॉय करती है, कीड़े हमारी प्रॉपर्टी को खा जाते हैं, कीड़े मकोड़े गेहूं वगैरह सब चीज़ें खा जाते हैं। And carry disease, singular verb लगानी है या प्लूरल? वर्मिन के साथ में प्लूरल लगेगी, प्लूरल वर्ब है कैरी, तो यहाँ कैरी आ जाएगा, कैरी डिजीज और बीमारियां लेकर आते हैं, ठीक है ना। सब प्लूरल वर्ब लेंगे word, poultry, vermin, cattle, police. There few gentry in this town, इस शहर में कुछ जेंट्री भी है। जेंट्री मतलब उच्च वर्ग के लोग, highly educated, highly sophisticated people जो होते हैं, रिच पीपल जो होते हैं, उनको कहते हैं gentry. There few gentry in this town, तो जेंट्री के साथ वर्ब सिंगुलर आएगी, प्लूरल आएगी, प्लूरल आएगी। तो यहाँ इज लगाओगे, आर लगाओगे, आर लगाना पड़ेगा। देयर आर, बस एक रूल आगे पढ़ेंगे हम लोग, देयर के बाद जो भी वर्ब आती है ना वो उसके बाद वाले सब्जेक्ट के हिसाब से होती है। अगर बाद में सिंगुलर है तो सिंगुलर, बाद में प्लूरल है तो प्लूरल वर्ब आएगी। आगे देखो, द लोकल क्लर्जी, क्लर्जी क्या होता है? पादरियों का समूह। तो पादरियों की बात कर रहा है, प्लूरल वर्ब आएगी। अब प्लूरल वर्ब वॉज है कि वर है? वॉज तो होता है सिंगुलर, एस लगने से, वर होता है प्लूरल, तो वर का यूज करें। The local clergy were asked to attend the ceremony, local clergy को कहा गया कि भाई आप सेरेमनी अटेंड करें, ठीक है ना। तो ये कुछ हमारे, अ, दो रूल्स हुए, इसके बाद नेक्स्ट रूल पे बात करेंगे, ठीक है ना।